वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
इकतीस अक्टूबर शनिवार। पहला पाठ फिलिप्पियों के नाम संत पौलुस का पत्र, अध्याय एक, पद संख्या अठारह से छब्बीस तक। पाठ का मूल वाक्य है, मेरे लिए तो जीवन है मसीह और मृत्यु है उनकी पूर्ण प्राप्ति। मसीह का प्रचार हो रहा है, इससे मुझे आनंद होता है और मैं आनंद मनाता रहूँगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आपकी प्रार्थनाओं और यीशु मसीह की आत्मा की सहायता द्वारा इन सब बातों का परिणाम यह होगा कि मैं मुक्त हो जाऊँगा। मेरी हार्दिक अभिलाषा और आशा यह है कि मुझे किसी बात में लज्जा नहीं पड़ेगा और मसीह मुझ में महिमान्वित होंगे, चाहे मैं जीता रहूँ या मर जाऊँ। मेरे लिए तो जीवन है मसीह और मृत्यु है उनकी पूर्ण प्राप्ति। किंतु यदि मैं जीवित रहूँ तो सफल परिश्रम कर सकता हूँ, इसीलिए मैं नहीं समझता कि क्या चुन लूँ। मैं दोनों ओर खिंचा हुआ हूँ। मैं तो चला जाना और मसीह के साथ रहना चाहता हूँ, यह निश्चय ही सर्वोत्तम है, किंतु मेरा शरीर में विद्यमान रहना आप लोगों के लिए अधिक हितकर है। मुझे पक्का विश्वास है कि मैं आपके साथ रहकर आपकी सहायता करूँगा, जिससे आपकी प्रगति हो और विश्वास में आपका आनंद बढ़ जाए। इस प्रकार जब मैं फिर आपके यहाँ आऊँगा तो आप मेरे कारण यीशु मसीह पर और भी गौरव कर सकेंगे। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय चौदह वाक्य एक और सात से ग्यारह। यीशु किसी विश्राम के दिन एक प्रमुख फरीसी के यहाँ भोजन करने गए। वे लोग उनकी निगरानी कर रहे थे। यीशु ने अतिथियों को मुख्य मुख्य स्थान चुनते देखकर उन्हें दृष्टांत सुनाया। विवाह में निमंत्रित होने पर सबसे अगले स्थान पर मत बैठो, कहीं ऐसा ना हो कि तुमसे प्रतिष्ठित कोई अतिथि निमंत्रित हो और जिसने तुम दोनों को निमंत्रण दिया है वह आकर तुमसे कहे, इन्हें अपनी जगह दीजिए, और तुम्हें लज्जित होकर सबसे पिछले स्थान पर बैठना पड़े।
परंतु जब तुम्हें निमंत्रण मिले तो जाकर सबसे पिछले स्थान पर बैठ जाओ, जिससे निमंत्रण देने वाला आकर तुमसे यह कहे, बंधु आगे बढ़कर बैठिए। इस प्रकार सभी अतिथियों के सामने तुम्हारा सम्मान होगा, क्योंकि जो अपने को बड़ा मानता है वह छोटा बनाया जाएगा, और जो अपने को छोटा मानता है वो बड़ा बनाया जाएगा। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम प्रभु को धन्यवाद देते हैं कि प्रभु अपने पवित्र वचनों के द्वारा हमें प्रेरणा देते हैं, हमें जीने की कला सिखाते हैं। एक विश्वासी होने के नाते हमें कैसे जीना है इसके बारे में हमें प्रभु बताते हैं। आज के पहले पाठ में हमने संत पौलुस से एक बहुत गहरी बात सुना। पौलुस ने कहा है, मेरे लिए तो जीवन है मसीह और मृत्यु है उनकी पूर्ण प्राप्ति। बहुत जबरदस्त वचन है। पौलुस कहते हैं, मेरे लिए तो जीवन है मसीह और मृत्यु है उनकी पूर्ण प्राप्ति। मैंने आपसे बार बार कहा है, प्रभु यीशु इस संसार में हमें प्रार्थना करना सिखाने नहीं आए, बल्कि प्रभु यीशु इस संसार में हमें ईश्वर के साथ एक रिश्ता जोड़ना सिखाया है। यीशु के द्वारा हम एक रिश्ता जोड़ सकते हैं अपने ईश्वर से, अपने पिता से। इस बात को प्रभु ने यूहन्ना के सुसमाचार में बार बार दोहराया है। प्रभु ने कहा, तुम मुझ में रहो और मैं तुम में रहूं। यह प्रभु की इच्छा है। प्रभु ने कहा यूहन्ना अध्याय पंद्रह वाक्य पांच में, मैं दाखलता हूं और तुम डालियां हो, जो डाली मुझ में रहती है और मैं जिसमें रहता हूं वही बहुत फलती है। प्रभु ने कहा प्रकाशना ग्रंथ अध्याय तीन वाक्य बीस में, मैं द्वार पर खड़ा होकर खटखटा रहा हूं, यदि कोई मेरी वाणी सुनकर मेरे लिए द्वार खोलेगा, मैं आकर उसके साथ भोजन करूंगा और वह मेरे साथ। एक आदान प्रदान, एक रिश्ता। प्रभु यीशु इस संसार में ईश्वर का प्रेम लेकर आए ताकि हम उस प्रेम पर भरोसा रखते हुए ईश्वर के साथ एक गहरा रिश्ता जोड़ें। तो प्रभु चाहते हैं कि हम उनके साथ गहरा रिश्ता जोड़ें। पौलुस इसी बात को बताते हैं, मेरे लिए तो जीवन है मसीह और मृत्यु है उसकी पूर्ण प्राप्ति। पौलुस ने अपने में महसूस किया कि मैं यीशु के साथ एक हो गया हूं। बहुत जबरदस्त बात है। गलातियों के पत्र के अध्याय छह वाक्य चौदह में संत पौलुस कहते हैं, उनके लिए यानी यीशु के लिए संसार मेरी दृष्टि में मर गया है और संसार की दृष्टि में मैं भी मर गया हूं। यीशु के लिए संसार मेरी दृष्टि में मर गया है और संसार की दृष्टि में मैं मर गया हूं। फिलिपियों के पत्र के अध्याय तीन में पौलुस क्या कहते हैं, उसके वाक्य सात से नौ तक बहुत सुंदर वचन है। पौलुस कहते हैं, किंतु मैं जिन बातों को लाभ समझता था उन्हें मसीह के कारण हानि समझने लगा हूं। इतना ही नहीं, मैं प्रभु ईसा मसीह को जानना सर्वश्रेष्ठ लाभ मानता हूं और इस ज्ञान की तुलना में हर वस्तु को हानि मानता हूं। उन्हीं के लिए मैंने सब कुछ छोड़ दिया है और उसे कूड़ा समझता हूं, जिससे मैं मसीह को प्राप्त करूं और उनके साथ पूर्ण रूप से एक हो जाऊं। देखिए, पौलुस कहते हैं कि मैं यीशु के साथ एक होना चाहता हूं। गलातियों के पत्र के अध्याय दो उसके वाक्य बीस में पौलुस इसको और स्पष्ट शब्दों में बताते हैं। पौलुस कहते हैं, अब से मैं नहीं बल्कि मसीह मुझ में जीता है। अब से मैं नहीं, मसीह मुझ में जीता है। और जो जीवन मैं शरीर में जीता हूं उसका एकमात्र प्रेरणा स्रोत है ईश्वर की पुत्र पर विश्वास, जिसने मुझसे प्यार किया और मेरे लिए अपने आप को अर्पित किया। पौलुस वही पौलुस है जो यीशु के शिष्यों पर अत्याचार करता था, लेकिन यीशु को जानने के बाद वो यीशु के साथ इतना प्रेम करता है, इतना एक हो जाता है कि रोमी अध्याय आठ वाक्य पैंतीस में पौलुस कहते हैं, कौन हमें मसीह के प्रेम से अलग कर सकता है। एक गहरा रिश्ता। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हर विश्वासी का भी ये मनोभाव होना चाहिए, मेरे लिए जीना है मसीह, मेरे लिए मरना है मसीह। यानी जिसका आधार मसीह बन गया हूं, जो मसीह के साथ जुड़ गया हूं, जो मसीह के साथ एक हो गया हूं। पौलुस के मनोभाव हम में से हर एक का होना चाहिए। धीरे धीरे होगा, धीरे धीरे हमें मसीह में परिवर्तित होना है। हमारे जीवन के अंत में हमें मसीह बन के मरना है। यीशु का अनुकरण कर, यीशु का अनुसरण कर, यीशु बनकर मरना है। अब ये मत बताइए कि मैं विवाहित हूं, मैं पारिवारिक हूं। हर विश्वासी के लिए यह एक चुनौती है। पौलुस एक चुनौती है। और आज के सुसमाचार में प्रभु यीशु ने हमें एक बहुत बड़ी शिक्षा दी है। प्रभु ने हमें नम्रता की शिक्षा दी। प्रभु ने कहा, जब तुम भोज में या किसी समारोह में बुलाए जाते हो, अगला स्थान मत लो, पिछला स्थान लो, ताकि तुम्हारा आदर किया जाए, ना कि तुम्हारा अपमान किया जाए। प्रभु यीशु ने हमें सिखाया है कि हम अपने आप को छोटा बनाएंगे तो प्रभु हमें ऊपर उठाएंगे। आज आपने सुना, प्रभु ने स्वयं कहा, जो अपने को बड़ा मानता है वो छोटा बनाया जाएगा और जो अपने को छोटा मानता है वो बड़ा बनाया जाएगा। इसी बात को प्रभु यीशु लूकास के सुसमाचार के अध्याय अठारह में कहते हैं, उसके वाक्य चौदह में, जो अपने आप को बड़ा मानता है वो छोटा बनाया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा मानता है वो बड़ा बनाया जाएगा। प्रभु यीशु ने हमारे लिए अपने आप को छोटा बनाया। हम पढ़ेंगे फिलिप्पियों के पत्र के अध्याय दो में उसके वाक्य पांच से आप सुनिएगा, आप लोग अपने मनोभावों को ईसा मसीह के मनोभावों के अनुसार बना लें। वह वास्तव में ईश्वर थे और उनको पूरा अधिकार था कि वह ईश्वर की बराबरी करें, फिर भी उन्होंने दास का रूप धारण कर तथा मनुष्यों के समान बनकर अपने को दीनहीन बना लिया। और उन्होंने मनुष्य का रूप धारण करने के बाद मरण तक, हाँ क्रूस मरण तक आज्ञाकारी बनकर अपने को और भी दीन बना लिया। इसलिए ईश्वर ने उन्हें महान बनाया। इसलिए ईश्वर ने उन्हें महान बनाया और उनको वह नाम प्रदान किया जो सब नामों में श्रेष्ठ है। एक विश्वासी को इस रहस्य को जानना जरूरी है। यीशु नम्र थे। मत्ती अध्याय ग्यारह उसके वाक्य उनतीस में प्रभु कहते हैं, मुझसे सीखो, मैं स्वभाव से नम्र और विनीत हूं। यीशु विनम्र थे, यीशु विनीत थे, इसीलिए प्रभु ईश्वर ने उनको महान बनाया और वह नाम प्रदान किया जो सब नामों में श्रेष्ठ है। पेत्रुस को सुनिए, पहला पेत्रुस अध्याय पांच वाक्य छह में पेत्रुस कहते हैं, आप शक्तिशाली ईश्वर के हाथ में अपने आप को नम्र बनाएं, जिससे समय आने पर वह आपको ऊपर उठाए। ऊपर उठाने वाला प्रभु है, हमें सम्मानित करने वाला प्रभु है। हन्ना ने, सामुएल की मां हन्ना ने और मां मरियम ने इसी के बारे में गाया है कि वो दीनों को ऊपर उठाया। प्रभु ने दीनों को ऊपर उठाया और रईसों की संगति में बैठाया। कूड़े पर बैठने वाले कंगाल को प्रभु तूने ऊपर उठाया और रईसों की संगति में बैठाया। हम लोग चाहते हैं कि स्वयं अपने को बड़ा बनाएं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम अपने को छोटा बनाएंगे, यह प्रभु का गणित है। जब हम अपने को छोटा बनाएंगे प्रभु हमें ऊपर उठाएंगे, लेकिन जब हम अपने आप को बड़ा बनाएंगे तो प्रभु हमें नीचे लाएंगे। प्रभु से हमें सीखना है। तो प्रभु कहते हैं नम्र बनो। मत्ती के सुसमाचार के अध्याय पांच उसके वाक्य चार में प्रभु यीशु कहते हैं, धन्य है वे जो नम्र हैं, उन्हें प्रतिज्ञात देश मिलेगा। सोचिए कितनी बड़ी प्रतिज्ञा है। प्रभु कहते हैं धन्य है वे नम्र हैं जिन्हें प्रतिज्ञात देश मिलेगा।
प्रभु चाहते हैं कि हम सभी विश्वासी नम्र बने, यीशु की तरह बने। जैसे संत पौलुस ने कहा, यीशु का मनोभाव अपनाएँ ताकि प्रभु हमें ऊपर उठा सके। आज संत पौलुस और प्रभु यीशु हमारे लिए सुंदर नमूने के रूप में रखा जा रहा है। पहले पाठ में संत पौलुस हमसे कहते हैं, मेरे लिए जीवन यीशु है, मृत्यु यीशु है। हर विश्वासी के लिए जीवन और मृत्यु यीशु बने। पौलुस हमारे लिए चमकता उदाहरण है। हम पौलुस का अनुकरण करें, अनुसरण करें। उसी तरह आज प्रभु यीशु स्वयं अपने आप को हमारे लिए एक सुंदर उदाहरण की तरह रखते हैं। विनम्रता का प्रतीक। यीशु विनम्रता के प्रतीक थे। यशायाह नबी अध्याय तिरपन में हम पढ़ते हैं कि प्रभु ने कैसे अपने आप को छोटा बनाया। जब उनके ऊपर जुल्म किया जा रहा था, दोष लगाया जा रहा था, वे मारे जा रहे थे, उन पे, उनके ऊपर अत्याचार किया जा रहा था, एक मेमने की तरह वह चुप रहे, मौन रहे। विनम्रता के प्रतीक, विनीतता के प्रतीक। इसी बात के बारे में संत पेत्रुस कहते हैं, पेत्रुस का पहला पत्र उसके अध्याय दो वाक्य तेईस और चौबीस में पेत्रुस क्या कहते हैं, जब उन्हें गाली दी गई तो उन्होंने उत्तर में गाली नहीं दी। जब उन्हें गाली दी गई तो उन्होंने उत्तर में गाली नहीं दी, और जब उन्हें सताया गया तो उन्होंने धमकी नहीं दी। उन्होंने अपने को उस पर छोड़ दिया जो न्यायपूर्वक विचार करता है। एक विश्वासी को यह सीखना है। जीवन में कई क्षणों में हमें अपमान सहने के लिए मौका मिलेगा, छोटे बनाए जाने के लिए मौका मिलेगा। उन सारे क्षणों में हमें यीशु को याद करना है और यीशु की तरह विनम्र बनना है, विनीत बनना है। पिता परमेश्वर हमें भी ऊपर उठाएँगे। ऊपर उठाने वाले वो हैं, हम नहीं हैं। अपने से अपने आप को ऊपर उठाने का प्रयास जो करता है वो नीचे किया जाएगा, लेकिन जो अपने आप को प्रभु के अधीन करता है प्रभु उसको ऊपर उठाएगा। आइए हम प्रार्थना करें। करुणामय प्रभु यीशु, विनम्र प्रभु, प्रार्थना करता हूं हम में से हर एक को तेरी तरह विनम्र बना, विनीत बना, दूसरों से अपने आप को छोटा समझने की कृपा दीजिए। दूसरों के सामने अपने आप को बड़ा ना मानकर अपने आप को छोटा बनाने की कृपा दीजिए, ताकि तू हमें समय आने पर ऊपर उठा सके। प्रभु यीशु, जिस तरह संत पौलुस ने कहा, मेरे लिए जीवन तो यीशु है, मृत्यु यीशु है। सॉरी, जिस तरह संत पौलुस ने कहा, मेरे लिए जीवन तो यीशु है, मसीह है, और मेरे लिए मसीह ही मृत्यु है। सॉरी, जिस तरह संत पौलुस ने कहा, मेरे लिए जीवन तो मसीह है और मेरे लिए मृत्यु मसीह है।
चाहे हम जीवित रहें या मरें, हमारे जीवन के केंद्र बिंदु यीशु बना, हमारे जीवन के एकमात्र केंद्र बिंदु और आधार यीशु बने। प्रभु यीशु ऐसी कृपा हमें प्रदान कर रहे। ए प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद दीजिए। आज का दिन उनके लिए यीशु के नाम पर अनुग्रह का दिन हो, आशीष का दिन हो। उनके काम काज पर तेरी आशीष हो। जहां कहीं भी वे जाएं वहां पे तेरा संरक्षण मिले, सुरक्षा मिले। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।